Pregnancy में कमर दर्द एक बहुत ही कॉमन सिम्टम है जिससे हर महिला परेशान रहती है। लेकिन अगर हम ये समझें कि कमर दर्द क्यों होता है तो कुछ छोटे छोटे Tips ऐसी होती हैं जिसे हम फॉलो करके काफ़ी हद तक इससे राहत पा सकते हैं। नमस्कार, मैं doctor Manisha Singh, consultant gynaecologist and obstetrician, Ghaziabad. इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Pregnancy में कमर दर्द क्यों होता है और इसके लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि इसके क्या-क्या कारण हैं। पहला कारण है कि जैसे-जैसे किसी भी गर्भवती महिला का बेबी बम्प निकलता है तो उसका जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वो थोड़ा आगे की तरफ शिफ्ट हो जाता है। तो बॉडी को बैलेंस करने के लिए जो आपकी रीढ़ की हड्डी है, स्पाइन है, उसका थोड़ा सा कर्वेचर आ जाता है, जिसकी वजह से कमर में दर्द होता है। दूसरा पॉइंट है कि आपका Pregnancy में वज़न बढ़ता है, तो जो बढ़ा हुआ वज़न का जो पूरा लोड है वो आपके दोनों पाँव में, दोनों जॉइंट्स में और रीढ़ की हड्डी पे आता है, जिसकी वजह से भी Pregnancy में कमर में दर्द होता है। ये देखा गया है कि कैल्शियम की डेफिशिएंसी या विटामिन डी की डेफिशिएंसी अगर किसी की भी गर्भवती महिला में हो तो उसे कमर दर्द अधिक होता है। तो ये सुनिश्चित करें कि आपकी जो डाइट है उसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम हो और आपके जो डॉक्टर हैं उनके द्वारा प्रिस्क्राइब जो भी कैल्शियम सप्लीमेंटेशन और विटामिन डी सप्लीमेंटेशन है उसे आप नियम से लें। रिलैक्सिन जो कि Pregnancy में नॉर्मली इंक्रीज़ होता है, जिसका मेन फंक्शन होता है कि जो आपके लिगामेंट्स हैं और जो आपके जॉइंट्स हैं उनको थोड़ा सा रिलैक्स करें ताकि पेल्विस में स्पेस बने, ताकि नॉर्मल डिलीवरी में आपका बेबी नीचे आ सके। लेकिन ये जो रिलैक्सिन की वजह से जो जॉइंट मोबिलिटी बढ़ जाती है, जॉइंट्स रिलैक्स हो जाते हैं, इससे भी आपकी कमर में दर्द होता है। और सबसे लास्ट और बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपका पोस्चर। ध्यान रखें कि आपका पोस्चर सही हो, क्योंकि अगर बैठने में, खड़े होने में आपका पोस्चर सही नहीं होगा, स्पाइन में कर्व आएगा या थोड़ा सा आगे की तरफ झुकाव होगा तो आपको back pain रहेगा और ये किसी भी दवाई से, पेन किलर से ठीक नहीं होगा। हाँ, पेन किलर आपको सिम्टोमेटिक रिलीफ दे सकते हैं कुछ घंटों के लिए, दिन के लिए, लेकिन जो चीज़ है उसको आपको समझना होगा कि हमेशा आपका पोस्चर सही होना चाहिए। अगर आप बैठते हैं तो आप कुर्सी के पीछे अपने एक कुशन लगा सकते हैं। अगर आप खड़े होते हैं तो ध्यान रखिए कि आपका वज़न दोनों पैरों पे इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड हो। हाई हील्स को अवॉइड करें, फ्लैट चप्पल या सैंडल पहनें ताकि आपका पोस्चर मेंटेन रहे। तो आइए अब बात करते हैं कुछ ऐसी Tips की जिसको आप फॉलो करके कमर दर्द से काफ़ी हद तक रिलीफ पा सकते हैं। तो सबसे पहले हमने बात करी पोस्चर की। अगर आपका पोस्चर सही रहेगा तो कमर दर्द आपको काफ़ी हद तक कंट्रोल रहेगा। हाई हील्स नहीं पहने, फ्लैट चप्पल या जूते पहने।
दूसरी है कि पेन किलर्स को अवॉइड करें। अगर आपको कमर में दर्द हो रहा है तो आप हल्के हाथ से अपनी कमर की मालिश करवा सकते हैं। चा, चाहे तो थोड़ा सा नारियल तेल या कोई सा भी तेल ले लें और हल्के हाथ से अपने कमर की मालिश करवा लें। कभी भी आप पीठ के बल ना सोएं, उससे क्या होता है कि सारा प्रेशर आपके कमर की रीढ़ की हड्डी पे आता है। हमेशा करवट लेकर सोएं और बेटर रहेगा कि आप उल्टे हाथ की करवट लेकर सोएं। कुछ ऐसी स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेज़ होती हैं, एंटीनेटल एक्सरसाइजेज़ होती हैं, जिसको करके भी आप ये back pain में आपको काफ़ी रिलीफ मिल सकता है। पर ये ध्यान रखें कि कुछ भी एक्सरसाइज शुरू करने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें और ये एक्सरसाइज किसी भी जो ट्रेन एंटीनेटल योगा एक्सपर्ट होते हैं उनके सुपरविजन में ही करें। तो आज के इस वीडियो में हमने जाना कि कमर दर्द क्यों होता है और क्या ऐसे Tips फॉलो कर सकते हैं कि कमर दर्द से हम छुटकारा पा सकें। मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा और अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ऐसे ही Pregnancy रिलेटेड और वुमेन हेल्थ रिलेटेड वीडियोस आप मेरे इस चैनल पे देख सकते हैं और मेरी एक वेबसाइट है www.gynaetalks.com जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसमें भी काफ़ी इन्फॉर्मेशन होती है pregnancy and women health related. आज तक के लिए इतना ही, धन्यवाद।